आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, हमारा प्रश्न इस प्रकार से है, कहता है कि निम्नलिखित के सूत्र लिखिए। हमें दोस्तों क्लोरोपिक्रिन का सूत्र लिखना है, हमें बताना है कि क्लोरोपिक्रिन दोस्तों इसका सूत्र क्या होता है। ठीक है दोस्तों, तो अब दोस्तों हम अपना उत्तर देखते हैं और देखते हैं कि क्लोरोपिक्रिन का सूत्र क्या होता है दोस्तों। तो दोस्तों जब क्लोरोफार्म दोस्तों, जब क्लोरोफार्म दोस्तों नाइट्रस, नाइट्रस अम्ल से दोस्तों क्रिया करता है, नाइट्रस अम्ल से क्रिया करता है दोस्तों, तो क्लोरो, तो क्लोरो दोस्तों पिक्रिन, तो क्लोरोपिक्रिन प्राप्त होता है, क्लोरोपिक्रिन प्राप्त होता है। ठीक है दोस्तों, अब बात करें C H C L three दोस्तों, ये हमारा क्लोरोफार्म होता है, और दोस्तों एच एन ओ टू इसका दोस्तों ये हमारा नाइट्रस अम्ल होता है। ठीक दोस्तों, ये दोनों आपस में क्रिया करके क्लोरोपिक्रिन बनाते हैं, जैसे सी एच दोस्तों C L C L C L और दोस्तों H N O two H O N double बंद ओ। ठीक दोस्तों, सॉरी दोस्तों, हेलो दोस्तों, तो जब क्लोरोफार्म दोस्तों नाइट्रस अम्ल से नहीं दोस्तों, सॉरी गलती हो गई, जब क्लोरोफार्म दोस्तों नाइट्रिक अम्ल से क्रिया करता है तो क्लोरोपिक्रिन प्राप्त होता है। दोस्तों यहाँ पर एच एन ओ थ्री जो होता है दोस्तों वो हमारा नाइट्रिक, वो हमारा एच एन ओ थ्री हमारा नाइट्रिक अम्ल होता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर एच एन ओ थ्री की संरचना इस प्रकार से होती है, एन डबल बंद ओ, ओ माइनस प्लस और ओ एच। दोस्तों जब ये क्लोरोफार्म इस नाइट्रिक अम्ल से दोस्तों क्रिया करता है तब हमारा क्लोरोपिक्रिन दोस्तों बनता है। क्लोरोफार्म दोस्तों इस हमारे नाइट्रिक अम्ल से क्रिया करता है तो क्लोरोपिक्रिन बनता है। कैसे दोस्तों, यहाँ पर ये दोस्तों इस प्रकार से जल के अणु को बाहर निकाल देते हैं और यहाँ पर C C L three N O two दोस्तों हमारा क्लोरो, क्लोरोपिक्रिन, क्लोरोपिक्रिन जो कि द्रव होता है हमें प्राप्त हो जाता है। ठीक है, इस प्रकार से जब इसको हम गर्म कर देते हैं। यही दोस्तों हमारा प्रश्न था। दोस्तों हमें केवल क्लोरोपिक्रिन का सूत्र लिखना था जो कि होता है C C L three N O two. ठीक है, अगर इसकी संरचना बनाए तो इस प्रकार से इस एक एक कार्बन से तीन सी एल और उसी से दोस्तों एन डबल बंद हो ओ माइनस धनायन, ये नाइट्रो समूह, ये दोस्तों हमारा क्लोरोपिक्रिन की संरचना होती है। क्लोरोपिक्रिन की दोस्तों यहाँ पर संरचना होती है। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ आपको हमारा ये उत्तर समझ आया होगा, क्लोरोपिक्रिन की संरचना तथा उसका निर्माण भी समझ आया होगा। ओके दोस्तों, ठीक है, यहाँ पर दोस्तों नाइट्रिक अम्ल होता है और दोस्तों नाइट्रिक अम्ल एच एन ओ थ्री होता है, जब वो क्लोरोफार्म से क्रिया करता है तो नाइट्रिक अम्ल बनता है। ठीक है, धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।